हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो चलिएगा, आज हम बनाएँगे परतों वाली चाशनी वाली मठरी। तो किस तरीके से बनाएँगे जो कि मिनटों में बनके तैयार हो जाएगी। आप करवा चौथ क्या दीपावली तक भी इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं और ये झटपट से बन के हो जाती हैं तैयार। तो चलिएगा, इन्हें बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो कप मैदा। आप यहाँ पे आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आटे की बना रहे हैं तो। थोड़ा सा मैंने डाल दिया है नमक और डाल देंगे हम यहाँ पे दो चम्मच के करीबन रिफाइंड ऑयल। आप चाहो तो यहाँ पे घी भी डाल सकते हैं, अगर घी डालें तो तीन टेबल स्पून के करीबन आप यहाँ पे घी डाल सकते हैं। तो देखिए, मैंने जो बड़ा वाला चम्मच होता है उसे मैंने यहाँ पे डाल दिया है दो चम्मच, और छोटे चम्मच से नापेंगे तो ये चार चम्मच के करीबन मेरा रिफाइंड ऑयल यहाँ पे डला हुआ है। अच्छे से करेंगे मिक्स। मैंने थोड़ा सा नमक भी डाला है, अगर पसंद करें तो डाल दीजिएगा, नहीं तो आप फीकी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो बस इसे दोनों हाथों से अच्छे से करेंगे मिक्स, ताकि जो हमने मोइन दिया हुआ है ना परफेक्ट सभी में मैदे में हमारा बढ़िया से मिल जाए। और इस तरीके की जो मटरी आप बनाएँगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी और बढ़िया से खुश खुशी बन के होंगी तैयार, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा लगेंगी टेस्टी। और ऐसा होता है ना करवा चौथ पे हम अपनी आप बेटियों के यहाँ पे भी भेजते हैं कुछ चीज़ें, इसी तरीके से आप बनाकर इनको तैयार कर सकते हैं। तो चलिएगा, एक सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार कर लेते हैं, जैसे कि हम पूड़ियों वगैरह को लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही हमें डो लगाकर तैयार कर लेना है। और ध्यान रखिएगा, पानी हमें इकट्ठा बिल्कुल भी नहीं डालना, पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना, जिसमें जितना पानी पड़ेगा बस उतना उतना पानी हमें यहाँ पे डालना। और एक जैसे पूड़ियों का हम आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही आटा लगा के हमें तैयार कर लेना। इस तरीके का जब आटा लगाएँगे ना तो हमारी मठरियाँ है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनेंगी। तो देखिए मिनटों में ही हमारा ये आटा भी लग के हो चुका है तैयार। और देखिए बिल्कुल से सॉफ्ट लगा हुआ, जैसे कि हम पूड़ियों का आटा लगाते हैं। और बस इसे गीले कपड़े से हम ढक के रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और हाँ, बैठना नहीं है जब तक हमें, तब तक हम अपना दूसरा काम भी निपटा लेते हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पे दो कप के करीबन मैंने ली है चीनी। और देखिएगा चीनी इसमें डाल देंगे हम। उसके बाद में क्या करेंगे, उस एक कप लेंगे हम पानी, क्योंकि हमें यहाँ पे बनानी है चाशनी। तो एक कप मैंने ले लिया पानी, अब इसे रख देते हैं साइड में। यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट लिए हुए हैं, जिसमें मैंने पिस्ता लिया हुआ है। तो बस पिस्ता को भी हम बारीक बारीक से कट कर लेंगे बहुत अच्छी तरीके से। जब हम पिस्ता डाल के मठरी बनाएँगे ना तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगेंगी देखने में, खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगेंगी। अब थोड़े से हम बादाम को भी कट कर लेते हैं। तो बादाम भी हमें इसी तरीके से बारीक बारीक कट कर लेने हैं। और हाँ, घबराइएगा नहीं, अगर ये चीज़ नहीं भी है ना तो फिर भी हमारी मटरियाँ बनके तैयार हो जाएँगी। बस चीनी और यहाँ पे मैदा होना चाहिए और हमारी मटरियाँ बन जाएँगी। तो चलिएगा, अब हम कर लेते हैं थोड़ी सी स्लरी की तैयारी। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच के करीबन लिया मैदा और एक चम्मच डाल दिया यहाँ पे रिफाइंड ऑयल। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और बस ये देखिएगा अच्छी तरीके से हमारी जो इसकी स्लरी होती है ना, बन के हो चुकी है तैयार। ये देखिए, इसी तरीके से हमें इसे बनाकर तैयार कर लेनी है। अच्छे से फेंट लेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहें। तो बस इसे भी रख देते हैं हम साइड में। पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है पूरा आटा हमारा बढ़िया से सेट हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसकी हम लोइयाँ कट करेंगे। लोइयाँ हमें लगभग उतनी कट करनी है जितनी कि हम नॉर्मल रोटियाँ बनाते हैं ना, बस उतनी साइज़ की हमें यहाँ पे लोइयाँ कट कर लेनी है। तो उसी साइज़ की हमें पाँच लोइयाँ कट कर लेनी है। इसी तरीके से जैसे हम रोटी बनाते हैं, बस अगर आप आपका चकला थोड़ा बड़ा है तो बड़ी बड़ी लोई भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो बस एक लोई पे थोड़ा सा हम मैदा डालेंगे और इसे हम बेल लेते हैं रोटी के आकार का। मैदा है, थोड़ा सा खिसता भी है तो इसे आराम से बेलिएगा और बस थोड़ा सा आटा भी मैंने लगाया तो इसी तरीके से मैंने पाँच रोटियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं, देखिएगा। और जो आज मठरी बनेंगी ना पाँच रोटियों से ना तो बहुत ही ज़्यादा परतों वाली मठरियाँ बन के होगी तैयार। और इसके अलावा आपको कोई और दूसरा आइडिया भी आता हो ना तो प्लीज़ मुझे शेयर करिएगा किस तरीके से परतों वाली मठरी हम बना सकते हैं। तो बस जो हमने स्लरी बना के रखी हुई थी ना, एक एक करके अपनी रोटी पे हम फैला देंगे। और इस तरीके से हमने चारों तरफ़ से फैला दिया, ऊपर से थोड़ा सा डाल देंगे हम सूखा मैदा या आटा, जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो। और उसके बाद में हम दूसरी रोटी भी रख देंगे और उस पर भी थोड़ी सी हम स्लरी डालेंगे और उसे भी हम अच्छे से फैला देंगे। और, और उसके बाद में डाल देंगे हम यहाँ पे थोड़ा सा मैदा। और सूखा मैदा ज़रूर डालिएगा ताकि हमारी परतें जब सेकेंगी ना तो ये बराबर खुलती जाएँ। एक एक करके इसी तरीके से हम पाँचों रोटियों को हमें तैयार कर लेना है और अच्छी तरीके से हमें इस इस तरीके से हम जब मठरियाँ बनाएँगे ना तो बहुत ज़्यादा अच्छी बनेंगी और ये तरीका है ना जो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगेगा। तो बस इसी तरीके से मैंने यहाँ पे चार रोटियाँ कंप्लीट कर लिए हैं। अब उसके बाद में लास्ट बची हुई है तो उसे भी हम यहाँ पे ऐसे ही सेट कर देते हैं। तो बस अच्छे से हमने इन्हें सेट कर दिया है। चारों तरफ़ से अच्छे से कोने दबा देंगे और एकदम से हल्के हल्के हाथों से हमें इसे बेल लेना है, क्योंकि जब ये रोटियाँ रखी हैं तो काफ़ी मोटी भी हो गई हैं तो हल्का सा हमें हल्के हल्के हाथों से थोड़ा सा हम इसे बेल लेंगे, तब हम इसके पीसेस को करेंगे कट। तो बस मैंने इसे बेल लिया है। ज़्यादा टाइट हाथ से मत बेलिएगा, अगर ज़्यादा टाइट हाथ से बेलेंगे ना तो ये बिल्कुल भी परत नहीं देंगी और पूड़ी की तरह बन के तैयार हो जाएँगी। तो चलेगा, इसे हम काट लेते हैं। आपके पास में ये कटर हो तो आप उससे काट सकते हैं, नहीं है तो मेरी तरह कोई भी इस तरीके का कंगन जो होता है ना डिज़ाइन वाला, उससे भी कट कर लीजिएगा तो उससे भी बढ़िया से डिज़ाइन बन के हो जाएगी तैयार। मैंने भी आज ऐसा ही किया क्योंकि मेरे पास तो कोई कटर वगैरह था नहीं, एक कंगन पड़ा हुआ था, बस आज मैंने उसी का यूज़ कर लिया। तो ये देखिएगा इस तरीके से ये डिज़ाइन वाली मठरियाँ बन के तैयार हुई हैं। अब ये कढ़ाई में फूले नहीं तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे हमें इसमें थोड़े थोड़े से निशान बना के रख देना। तो निशान बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बस लाइटर का ही इस्तेमाल किया है, आपके पास जो भी तरीका हो आप उसका इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो बस मैंने इस तरीके से इसमें निशान बना दिए हैं ताकि जब ये कढ़ाई में जाएँगी तो फूलेंगी नहीं, वरना ये पूड़ी की तरह फूल जाएँगी और इनकी जो परतें हैं ना अलग अलग हो जाएँगी।
और चलिए बढ़िया से सेकें और क्रिस्पी अंदर तक हो तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले गैस का पहले हमें तेल अच्छे से गर्म कर लेना, उसके बाद में गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और एक एक करके हमें अपने पीसेस एक बार कढ़ाई में जितने आए ना उन्हें डाल देना ताकि अच्छे से सेकें और इनकी परतें खुल जाएँ। और देखिएगा मेरी थोड़ी सी यहाँ पे एक गलती हुई है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ, आप ना करें। मैंने पाँचों रोटियों के इकट्ठा रखने के बाद उसे दम से बेल दिया था, ये वही वाली मटरियाँ हैं। और अगर आप भी ऐसा ही करेंगे ना तो आपकी भी नहीं फूलेंगे, इसलिए ध्यान रखिएगा इन्हें बिल्कुल से धीमे हाथ से, मतलब हल्के हाथ से बेल के तैयार करनी है। अगर हम जल्दी ज़्यादा बेल देंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं फूलेंगे और हमारी कोई भी परत बन के तैयार नहीं होगी। तो बस दूसरी तरफ मैंने चढ़ा दी है चाशनी, उसे भी मैं बना रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि चाशनी भी बढ़िया से तैयार हो जाए और हमारी मठरियाँ जल्दी से बन जाएँ। तो देखिएगा यहाँ पे सिक चुकी हैं, लेकिन ये ज़्यादा फूली नहीं है, यानी कि इनके ज़्यादा यहाँ पे पीसेस नहीं हुए हैं, क्योंकि मैंने गलती मैंने आपको बताई है, वो गलती आप भी मत करिएगा। तो चलिएगा हम दूसरे दूसरे जो मैंने बनाई हैं उनको डालती हूँ, उन्हें देखते हैं किस तरीके से ये खुलती हैं। तो इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। और देखिए मैंने जो दूसरे पीसेस डाले हुए हैं ना वो पूरे बराबर खुले हुए हैं, क्योंकि उनको मैंने ज़्यादा टाइट हाथ से बिल्कुल भी नहीं बेला है, उनको एकदम से धीमे हाथ से बेला, यानी कि वज़न रख के बिल्कुल भी नहीं बेला है। ये तो इसकी सारी परतें खुली हैं। तो आप भी इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर परतों वाली मटरी चाहिए है ना तो बस यही सावधानी रखिएगा, बिल्कुल आराम से धीमे धीमे हाथों से बेलेगा, क्योंकि शाम बहुत हो रही थी, अंधेरा भी हो रहा था और मैं भी जल्दी जल्दी में सोच रही थी कहीं लाइट ना चली जाए, इसलिए इन्हें बना रहे थे। और यहाँ पर हमारी चाशनी भी तैयार हो गई है। तो देखिए यहाँ पे हमें एक तार नहीं दो तार वाली चाशनी बनाकर तैयार कर लेनी है, यानी कि जो तार होता है हमारा बिल्कुल सीधा जाए, टूटे नहीं, तो समझ लीजिएगा ये हमारी दो तार की चाशनी बन चुकी है। तो यहाँ पे दो तार की चाशनी बनके तैयार हो चुकी है। अगर हम इसे ज़्यादा पकाएंगे तो ये यहीं पे टाइट हो जाएगी। तो बस एक एक करके हम अपनी मठरियों के इसमें डाल देते हैं। गैस को ऑफ कर दिया है, चाशनी थोड़ी सी गर्म है और बस इस तरीके से करते हुए हम अपनी मठरियों को इसमें डाल देंगे ताकि चाशनी अंदर तक भर जाए। और बस इसे निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। और यहाँ पे मैंने इन्हें ड्राई फ्रूट और थोड़े से यहाँ पे पिस्ता से इसको सजाया हुआ है, बादाम से सजाया और थोड़ी सी गुलाब की पत्तियाँ भी डाल दी हैं। ये देखिएगा मैंने दोनों तरह की मठरियाँ बनाई हैं, जो नहीं भी फूली हैं और जो फूली भी हैं उस तरीके से। तो बस आप भी बना के ऐसी मठरी तैयार कर सकते हैं। और अभी ये थोड़ी चाशनी मेरी गीली है, लेकिन ये थोड़ी देर हम इसे रखेंगे ना, पंद्रह से बीस मिनट या आधा घंटा भी लग सकता है, तो ये धीरे धीरे चाशनी हमारी टाइट होती जाएगी। एक बार ज़रूर बनाइएगा। सो बाय बाय।